हेलो एवरीवन, सो आज मैं आया हूँ आपको नटशेल में डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग के बारे में कुछ बताने के लिए। छोटे से वीडियो को बनाऊंगा, तो शुरू करते हैं जल्दी से। सो बेसिकली आपने सभी ने सुना होगा Future & Options Trading, इसको बोलते क्या है, ये होता क्या है एक्चुअल में। एक्चुअल में इसको बोलते हैं डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग। एक आपकी होती है इक्विटी की कैश ट्रेडिंग और एक होती है आपकी डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग। अब डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग में क्या होता है कि derivative contracts are the short term financial instruments that come with a fixed expiry date. आपको एक पर्टिकुलर कोई भी स्टॉक दे दिया गया पर्टिकुलर क्वांटिटी में, लॉट्स में, और आपसे बता दिया गया कि ये इस डेट पे एक्सपायर हो जाएगा, और एक्सपायरी होती है last Thursday of a month, या थर्सडे लास्ट छुट्टी होती है तो वेंसडे को हो जाती है, ठीक है। इसी तरीके से जो इंडेक्स है हमारा, इंडेक्स किसको बोलते हैं, इंडेक्स मेनली जो ट्रेड होते हैं वो आपका मेनली है इंडेक्स का निफ्टी और बैंक निफ्टी, और एक होता है हमारा फिनेंशियल निफ्टी। ये एक समूह होता है, जैसे निफ्टी के अंदर 50 स्टॉक्स हैं, बैंक निफ्टी के अंदर 12 स्टॉक्स हैं, इसी तरीके से आपका फिन निफ्टी के अंदर भी 16-17 स्टॉक्स हैं। तो वो जिस हिसाब से परफॉर्म करते हैं इसी हिसाब से इनमें मूवमेंट होता है। अब हम आ जाते हैं मुद्दे पे, जो डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग है वो कैश ट्रेडिंग से कैसे अलग है, ठीक है। अब इसमें भी दो ऑप्शंस होते हैं। डेरिवेटिव्स में आपको मिलता है Future & Options Trading, जिसको हम F&O trading भी बोलते हैं। अब Future & Options क्या होता है आपका, ये डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स बोले जाते हैं इसको, क्योंकि ये डेरिवेटिव ट्रेडिंग में आता है, इसी वजह से इसको हम डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स बोलते हैं, जहां पर ट्रेडर्स बाय करते हैं और सेल करते हैं अंडरलाइंग एसेट। अंडरलाइंग एसेट मतलब स्टॉक को बोलते हैं, जो भी आपका स्टॉक है उसको एक पर्टिकुलर प्राइस पे, जिस प्राइस पे वो चल रहा होता है, लेकिन उन्हें last Thursday of the month expiry दे दी जाती है कि इस तारीख से पहले आपको इसको सेल करना है, ठीक है। अब आपको ये समझना होगा कि इसमें फ़ायदा क्या होता है। आप जैसे सपोज़ करिए, मैं आपको दिखाता हूँ, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का हम एग्जांपल ले लेते हैं। ये जीरोधा की वेबसाइट है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपका जीरोधा में अकाउंट नहीं है या आपका किसी भी डीमेट खाते का अकाउंट नहीं है तो आप मुझे पिंग कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। मेरे एफिलिएट के थ्रू अगर आप ओपन करते हो तो मैं आपको बेसिक्स पूरा बताऊंगा कि कैसे ट्रेडिंग होती है, कैसे नहीं होती है, ठीक है। और कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सेम फीस वगैरह वही दो सौ रुपये ही है, बस एफिलिएट्स का होता है। हम लोगों के पास फ्रेंचाइज है तो इस वजह से हमारे टूल्स अनलॉक हो जाते हैं। उन टूल्स के बारे में भी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, सेंसिबल वगैरह के काफ़ी डेटा एनालिसिस टूल्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये है क्या। देखिए, सबसे पहले आप देखिए, जैसे आपका रिलायंस है, ठीक है। रिलायंस का आप देख रहे हो यहाँ पे N R M L margin. N R M L margin होता है आपको कोई चीज़ डिलीवरी में लेनी है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप देखिए, ये आपका नवंबर एक्सपायरी, मतलब इसी थर्सडे ऑफ द मंथ को, last Thursday of the month को नवंबर के ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा, वेदर इन प्रॉफिट और लॉस। रिलायंस का रेट जो चल रहा है वो चल रहा है पच्चीस सौ चौरासी रुपये, ठीक है, ट्वेंटी फाइव एट्टी फोर रुपीज़ आप देख सकते हो। रिलायंस का शेयर प्राइस जो है वो चल रहा है पच्चीस छब्बीस सौ तीस रुपये चल रहा है, ठीक है, छब्बीस सौ तीस रुपये इसका रेट चल रहा है। अब आप यहाँ पे देखिए आपको क्या दिख रहा है, नवंबर महीने में अगर आप इसको बाय करते हो, ठीक है, तो इसका रेट पड़ेगा एक लाख तेईस हज़ार आठ सौ तिरानवे रुपये। यही सेम चीज़ अगर आप ढाई सौ शेयर बाय करने जाते हो तो आपको कितने का पड़ जाएगा भाई, ढाई सौ गुणा पच्चीस सौ चौरासी देख लो भैया, छः लाख छियालीस हज़ार, मतलब छः लाख छियालीस हज़ार रुपये का माल आपको दे दिया गया एक लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियानवे रुपये में, ठीक है, मतलब पाँच गुना लेवरेज आपको मिल रही है। इसको हम बोलते हैं लीवरेज। इसमें आपको लीवरेज मिल गई। अब आप चाहो तो इसको सेल कर सकते हो, चाहो तो इसको रख सकते हो, ठीक है। मतलब जब आपका जो है प्रॉफिट में आए तब आप सेल कर सकते हो, जब आपका लॉस में जा रहा हो तो भी आप एक प्रॉपर स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग हमेशा स्टॉप लॉस के साथ करी जाती है। इसको तो बोलते हैं देखिए फ्यूचर्स, जिसमें आपको इतने मार्जिन पे इतना करना है। अब फ्यूचर्स का आपको समझ गए होंगे वैसे बेसिकली, मतलब आपको लीवरेज देकर, मतलब सौ का माल बीस में देकर एक एक्सपायरी लगा दी गई कि भैया आखिरी थर्सडे से पहले इसको आपको सेल करना है, चाहे आपका प्रॉफिट में हो चाहे नुकसान में हो। अगर मान लीजिए आपने आज लिया और कल आपने इसको सेल कर दिया, ठीक है, मतलब कल आपका स्टॉक बढ़ गया सौ रुपये, आपने सेल कर दिया, भैया आपने सोचा मैं इतना ही प्रॉफिट कमाऊंगा, या आपका स्टॉक ज़्यादा गिर गया, आपको स्टॉप लॉस लग रहा है कि नहीं भैया मुझे इसको अब बेच देना चाहिए, हो सकता है मेरा नुकसान बढ़ जाए, है ना। अब इसमें आपका क्वेश्चन आ सकता है कि अगर स्टॉक बहुत ज़्यादा ही गिर जाए, ये एक लाख तेईस हज़ार का मार्जिन भी आपका जो है वो खा जाए पूरा पूरा, भाई ढाई सौ का लॉट है, मान लीजिए स्टॉक में कुछ ऐसी बैड न्यूज़ आ जाए या रॉन्ग न्यूज़ आ जाए कि स्टॉक पाँच सौ पॉइंट करेक्ट हो जाए, जैसे पास्ट में ऐसा हुआ भी है यस बैंक वैसे शेयर्स के साथ, तो उस केस में क्या होता है कि आपसे आपका ब्रोकर मार्जिन रिक्वायर्ड करेगा, आपसे बोलेगा कि भैया मार्जिन और डालो क्योंकि आपका स्टॉक बहुत तेज़ी से गिर रहा है, इस लिमिट तक की वो दे सकता है। वैसे जनरली रिलायंस जैसे शेयर्स में ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो इसी वजह से फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में शेयर ही वो डाले जाते हैं जो थोड़े से सिक्योर होते हैं और उसी हिसाब से वोलेटिलिटी के अकॉर्डिंगली उनका मार्जिन कलेक्ट किया जाता है।
अब हम आ जाते हैं फ्यूचर्स, आप समझ गए होंगे, आई होप मैंने आपको क्लियर कर दिया होगा फ्यूचर्स क्या होता है। मतलब कम पैसे में माल दे देना, आखिरी थर्सडे को आपको एक्सपायर मतलब उसको सेल करना तक। आप आज बेच खरीदो, दस मिनट में आपको प्रॉफिट आ जाए, आप सोच रहे हो अभी मुझे बुक करना है, आप तुरंत कर सकते हो। इसी तरीके से जो इंडेक्स होते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी और फाइनेंशियल निफ्टी, इनकी एक्सपायरी भी होती है, लेकिन निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्सपायरी हर वीक में होती है। स्टॉक्स की एक्सपायरी मंथ में होती है, हर last Thursday of the month, लेकिन इनकी एक्सपायरी हर वीक में भी होती है और मंथ की भी होती है। तो हर वीक में भी अगर आप चाहो तो वीक वाले ऑप्शंस आपको सस्ते मिल जाते हैं, है ना, और वैसे जो है आपको महंगे मिलते हैं। ये चीज़ होती है। मंथ का ऑप्शन आपको महंगा मिलेगा भाई, और वीक का जो है आपको देखिए जैसे बैंक निफ्टी दिख रहा है आपको, ये आपको एक लाख पचपन हज़ार का इसका मार्जिन है इनका, ठीक है। निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्सपायरी आपकी हो जाती है हर थर्सडे ऑफ द वीक को। फिनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी होती है ट्यूसडे ऑफ द वीक को, हर ट्यूसडे जो वीक का होता है उसमें आपकी एक्सपायरी हो जाती है, ठीक है। तो मतलब आप कॉन्ट्रैक्ट चूज़ कर सकते हो अकॉर्डिंगली अपने। मैं आपको अभी लॉगिन करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। आप अपने कॉन्ट्रैक्ट्स अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हो कि आपको कैसे क्या करना है, जिससे आपको समझ में आ पाएगा कि क्या होता है। अब इसके पहले मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि ऑप्शंस क्या होता है। जैसे फ्यूचर्स में हमें इतना ज़्यादा मार्जिन देना होता है, ऐसे ही ऑप्शंस में जो कि इस समय काफ़ी चल भी रहा है उसमें जो है आपका वो कम देना होता है। अब मैं इसमें आपको दिखाऊं, देखिए यहाँ पर आपने जैसे रिलायंस नवंबर अगर आप बाय करने जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखा भी देगा, देखिए एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ छियासी का आपको वो दे रहा है। अब Options Trading क्या होती है ये आपको समझना होगा, ठीक है। Options Trading में आप एक स्ट्राइक प्राइस चूज़ कर सकते हो, जिस स्ट्राइक प्राइस पे आप ये कह सकते हो कि भाई ये शेयर इस स्ट्राइक तक जाएगा, उसका आपको पर्टिकुलर प्रीमियम देना होता है। उस प्रीमियम को भी मैं आपको दिखा दूं। जैसे रिलायंस का आप देखो छब्बीस सौ चालीस का, जैसे आपको छब्बीस सौ सैंतालीस दिख रहा है, छब्बीस सौ आपने सोचा साठ का जो है हम वो कॉल ऑप्शन ले लें। कॉल ऑप्शन को बोलते हैं सी, पुट ऑप्शन को बोलते हैं पी, ठीक है। यहाँ पे आपने ले लिया कॉल ऑप्शन।
ठीक है। अब आप यहाँ पर देख रहे हो जैसे, तो इसका एक पर्टिकुलर प्रीमियम दिया होगा, है ना। इस प्रीमियम के अकॉर्डिंगली आप इसको परचेज़ कर सकते हो और सेल कर सकते हो। अभी आपने 2660 की सी ले ली, अब आपको लग रहा है कि स्टॉक अच्छा चल जाएगा। अब इसमें देखिए काफ़ी सारी टेक्निकल चीज़ें हैं, वो लंबा कहानी हो जाएगी, उसको मैं किसी और वीडियो में बना दूंगा। थीटा होता है, रो होता है, गामा होता है, डेल्टा होता है जो कि टाइम डिके होता है। ऑप्शंस में एक टाइम, ऑप्शंस की भी expiry last Thursday of the month और last Thursday of the week में होती है, लेकिन ऑप्शंस में टाइम वैल्यू भी होती है। टाइम वैल्यू मतलब जैसे जैसे आपका टाइम करीब आता जाएगा वैसे वैसे आपके ऑप्शन की वैल्यू घटती चली जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, इसको हम ऑप्शन चेन एनालिसिस भी कह सकते हैं। अब जैसे मैंने आपको रिलायंस का एग्जांपल दिया, रिलायंस की आप 2660 की सी भी ले सकते हो, या अगर आपको लग रहा है अब तो रिलायंस बहुत बढ़ गया है, अब ये गिरेगा, तो आप रिलायंस की 2600 की या 2620 की आपने पीई ले सकते हो। देखो कॉल ऑप्शन को सीई से लेते हैं, पुट ऑप्शन को पीई से लेते हैं, ठीक है। अब अगर सपोज़ करो कि आपको ये लग रहा है कि नहीं भाई ये तो अगले महीने तक जो है वो गिरेगा, अभी तो नहीं गिरेगा, तो उस केस में आप दिसंबर की भी ले सकते हो, आप मार्च की भी ले सकते हो, आप अगले छः सात महीने तक के जो है वो कॉन्ट्रैक्ट में प्ले कर सकते हो। जैसे मार्च, नहीं मार्च की नहीं, अभी दिसंबर का चल रहा होगा। कॉन्ट्रैक्ट्स देखिए अपने अकॉर्डिंगली वो सेबी के थ्रू खोलते हैं, वो अपना ओपन करते हैं। हालांकि ये दो तीन महीने तक के कॉन्ट्रैक्ट्स आपको दिखते हैं। अब आपने सोचा कि हम 2600 की पी ले लें, इसमें आपको टाइम तो ज़्यादा मिल गया लेकिन आपको प्रीमियम ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। इक्यावन रुपये का प्रीमियम देखिए चल रहा है इसका, ठीक है। इसमें लेकिन वोलेटिलिटी उतनी ज़्यादा नहीं होगी। वोलेटिलिटी किसको बोलते हैं? किस मूवमेंट से स्टॉक ऊपर जाएगा, किस मूवमेंट से स्टॉक नीचे आएगा, ठीक है। मतलब उसका जो ऊपर नीचे जाने की गति होगी उसको हम वोलेटिलिटी बोलते हैं, जिसको हम वोले अब जैसे निफ्टी, बैंक निफ्टी की वोलेटिलिटी निकालने के लिए ये विक्स होता है। इंडिया विक्स किसको बोलते हैं? इसी वजह से बोलते हैं। मार्केट इतनी ज़्यादा क्यों भाग गई? क्योंकि इंडिया विक्स सात परसेंट नीचे है, लाइफ टाइम लो पे आ, मतलब लगभग लो पे आ गया है, 14.41 पे आ गया है इंडिया विक्स। मतलब ये बहुत ही लो वोलेटिलिटी चल रही है। मतलब ग्री हायर मतलब लेवल्स पे आदमी को कोई डर नहीं है कि हमें अभी बेच ही देना है अपना मटेरियल, है ना। तो ये चीज़ होती है। इस वजह से आप समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को कि वोलेटिलिटी कैलकुलेट करता है कि किस हिसाब से मार्केट गिर सकता है, किस हिसाब से मार्केट बढ़ सकता है। हायर लेवल्स पे उतना ज़्यादा डर नहीं है लोगों को। 14 की विक्स मतलब बहुत ही ज़्यादा आराम से आदमी बैठा है, आदमी को कोई डर नहीं है। जब ये 18-20 के पास होता है तो मतलब आदमी के अंदर डर होता है। कोविड के टाइम पे ये 71 भी पहुंच चुका है। विक्स जो है आपका वो अगर आप देखेंगे तो विक्स जो है वो आपका 71 भी पहुंच चुका है कोविड के टाइम पे।
ये इस टाइम पे इस पे दिखा नहीं रहा है, 2020 का देख रहे हैं आप, 71 भी पहुंच चुका है। उस टाइम पे वोलेटिलिटी इतनी ज़्यादा थी कि पूछिए मत। तुरंत ऊपर बढ़ता था मार्केट, तुरंत आदमी बेचने को नीचे आता था, फिर ऊपर आ जाता था। ये था सीन। तो ऑप्शंस की ट्रेडिंग क्या होती है, ऑप्शंस में आप एक चीज़ प्रेडिक्ट कर रहे हो कि ये स्टॉक इतना आगे तक जा सकता है, ठीक है। ऐसे ही आपका निफ्टी, बैंक निफ्टी का भी होता है। देखिए निफ्टी में क्या है, निफ्टी है जैसे, ठीक है, अभी आपका निफ्टी चल रहा है अठारह तीन सौ उनचास। अब आपने सोचा कि भाई निफ्टी जो है वो अठारह चार सौ जाएगा, तो अगर आप अठारह तीन सौ की कॉल लेते हो, ठीक है, देखिए नवंबर का भी आ गया, सत्रह नवंबर का भी आ गया। आप चाहो तो वीकली कॉन्ट्रैक्ट लो, आप चाहो तो मंथली कॉन्ट्रैक्ट लो। वीकली कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि प्रीमियम सस्ते होते हैं, और मंथली कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि आपके प्रीमियम्स जो हैं वो थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं, क्योंकि उसमें टाइम वैल्यू ज़्यादा होती है। ये देखिए टाइम वैल्यू इसकी ज़्यादा है, 189 का है, इसकी टाइम वैल्यू कम है, 167 का है। क्यों? क्योंकि इनके टाइम अपने आप ही डिके होने लग जाते हैं। जैसे जैसे थर्सडे करीब आएगा, ये 167 अगर ये अठारह तीन सौ के आसपास ही रहा तो कहो आपका 20 या 30 रुपये आ जाए। इस वजह से तो कहते हैं कि ऑप्शन सेलर्स के पास ज़्यादा बेनिफिट होता है, क्योंकि उनको टाइम का वैल्यू मिलती है। जब भी मार्केट साइडवेज होता है, मतलब साइडवेज का मतलब क्या हुआ, जब भी मार्केट में अनिश्चितता होती है, मार्केट ऊपर नीचे ज़्यादा नहीं कर रहा होता है, बस उतने ही लेवल में अपना घूम रहा होता है, बहुत ज़्यादा वोलेटाइल नहीं होता है, बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होता है, तब लोग सेलर सेल करते हैं, क्योंकि उनको टाइम की वैल्यू मिल जाती है। ये 167 मैं आपको बता रहा हूँ, अगर ये अठारह तीन सौ पे ही निफ्टी आके खड़ा हो गया तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये आ जाएगा आपका 20 रुपये पे। और अगर अठारह तीन सौ के नीचे आ गया तो भाई साहब ये ज़ीरो हो जाएगा आपका, तो ये 167 का पूरा का पूरा प्रीमियम मिल जाएगा। लेकिन ऑप्शन सेल करने में आपका जो मार्जिन रिक्वायरमेंट आता है वो बहुत ज़्यादा आता है। अब आप देखिए, अगर आप ऑप्शन सेल करने जा रहे हो तो एक लाख नौ हज़ार पाँच सौ आठ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे इन्हें, ठीक है। M I S, M I S और एन आर एम एल आप लोग समझते होंगे। एम आई एस का ट्रेड जो होते हैं उनका मतलब होता है कि तीन बीस से पहले आपको अपने ट्रेड को एग्जिट करना है, इधर इन प्रॉफिट और लॉस, चाहे आपका नफ़ा हो चाहे नुकसान हो, आपको तीन बीस से पहले इसको कट करना ही करना पड़ेगा। और एन आर एम एल मतलब आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो एक्सपायरी तक के लिए, जब तक कि आपकी वीकली एक्सपायरी है तो वीकली के लिए, मंथली एक्सपायरी है तो मंथली के लिए, ठीक है। अब आप इसमें एक चीज़ समझने की कोशिश करो कि है क्या इसमें। आप जैसे सपोज़ करो आप अगर कुछ बाय कर रहे हो, ठीक है, तो आपको डेट्स देखनी पड़ती हैं कब के लिए आप बाय करना चाहते हो। निफ्टी हो गया, जैसे निफ्टी का लॉट होता है पचास का, पचास का लॉट दिखा रहा है आपको, आप चाहो तो पाँच सौ ले लो, ठीक है। हालांकि सेबी और आपका जो एक्सचेंज है वो लिमिट्स डिसाइड कर देते हैं, कभी अट्ठारह सौ एक बार में आप बाय कर सकते हो, छत्तीस लॉट्स, कभी आप जो है नौ सौ ही बाय कर सकते हो एक बार में, नौ अट्ठारह लॉट्स, इस तरीके से कभी-कभी लिमिट डिसाइड हो जाती है। मिनिमम आपको फिफ्टी की क्वांटिटी निफ्टी में बाय करनी है। और बैंक निफ्टी में क्या होता है, अब आप देखिए बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी अगर आपको लग रहा है कि ये जैसे मान लीजिए बयालीस दो सौ पंचानवे पे है, आप बयालीस तीन सौ की कॉल ले रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप आ जाइए, ये पच्चीस का लॉट होता है इसका, इसका लॉट होता है आपका पच्चीस का, निफ्टी का होता है पचास का, ठीक है, समझ गए आप लोग। अब आप इसको चाहो तो दो सौ पचास ले सकते हो, बारह सौ तक की कभी-कभी इसकी क्वांटिटी हो जाती है, कभी-कभी ये जो है आपको बारह सौ के ऊपर भी वो दिखाता है। देखिए आइसबर्ग ऑर्डर आ गया, मतलब जो है नौ सौ की क्वांटिटी ये दिखा रहा है। अब आप केवल इस समय नौ सौ की क्वांटिटी ही ले सकते हो, क्योंकि एक्सचेंज ये डिसाइड कर देता है कि भाई आप इससे ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं कर पाओगे, जिससे मार्केट में बहुत जल्दी ऊपर नीचे ना हो, ठीक है, क्योंकि इससे रिटेल रिटेल ट्रेडर्स को बचाने का ही काम होता है एक्सचेंज का, इस वजह से बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सेल बाय का ऑर्डर्स नहीं लगा सकते। अब दूसरी चीज़ आपको क्या देखनी है कि आपको इन द मनी या एट द मनी में क्या फ़ायदा है और आपको आउट ऑफ द मनी में क्या फ़ायदा है। देखिए ज़्यादातर कोशिश ये करी जाती है कि हम in the money calls buy करें और out of the money calls sell करें, या in the money put buy करें या out of the money put sell करें। In the money out of the money क्या होता है, अब जैसे आपका ये अठारह तीन सौ उनचास पे ट्रेड कर रहा है, तो अठारह तीन सौ उनचास, अठारह तीन सौ पचास, अठारह तीन सौ पचास की जो सी होगी निफ्टी की, उसको हम मानेंगे इन द मनी, ठीक है। और जो आपकी अठारह तीन सौ की कॉल, वो कॉल होगी, नहीं, ये, ये जो अठारह तीन सौ पचास की सी होगी इसको हम एट द मनी मानेंगे, मतलब आपका अठारह तीन सौ पचास के आसपास चल रहा है तो तीन सौ पचास की सी ले रहे हो आप, ये एट द मनी हो गया। अठारह तीन सौ की सी अगर आप लेते हैं तो इसका मतलब हो गया इन द मनी, क्योंकि भाई हमारा ट्रेड उससे ऊपर कर रहा है। और अगर आप अठारह चार सौ की सी लेते हो तो इसको बोला जाएगा आपको आउट ऑफ द मनी, ठीक है, आउट ऑफ द मनी, क्योंकि ये हमारे प्राइस से ऊपर का है, पचास पॉइंट ऊपर का है, या अठारह पाँच सौ, छः सौ, सात सौ जितने आप ले रहे हो ये सब आउट ऑफ द मनी माने जाएंगे। इनके प्रीमियम जल्दी डिके होंगे क्योंकि इनके पास टाइम वैल्यू नहीं है। अब आप सपोज करो अठारह तीन सौ उनचास पे निफ्टी टाइम स्पेंड कर रहा है, तो ये जो एक सौ पाँच की आप ये देख रहे हो, ये अगर एक दिन भी अठारह तीन सौ पचास पे ये आगे पीछे होते होते धीरे धीरे निफ्टी ने टाइम स्पेंड कर लिया तो ये एक सौ पाँच कहो आपका पचहत्तर ही रह जाएगा, क्योंकि थर्सडे करीब आने वाला होता है। तो ये इस वजह से एट द मनी या इन द मनी में काम करना ज़्यादा बेहतर माना जाता है। अब ये क्यों माना जाता है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी आगे चल के। फ़िलहाल आपको ये समझ में आ गया ऑप्शंस क्या है। Options Trading नटशेल में अगर मैं बताऊं आपको तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हम बेट कर रहे होते हैं एक छोटा सा प्रीमियम पे करके कि भाई ये इतने पे जाएगा, और आपका एक लॉट डिसाइड होता है, किसी का 25 का, किसी का 50 का। अब फिनेंशियल निफ्टी होती है उसकी जो है एक्सपायरी आपकी होती है हर ट्यूसडे ऑफ द वीक और हर ट्यूसडे ऑफ द मंथ में। तो उसके लिए क्या करना होता है आपको, जैसे उसमें आपने 15 नवंबर दिख रहा है आपको, ये ये अभी ट्यूसडे है। इसमें आप ये समझिए जो फिनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी होनी है वो एक आपकी जो है हो रही है, तो इसका लॉट क्या है आपका, ये 40 का लॉट है। इसमें हालांकि ट्रेड कम होता है, ज़्यादातर लोग निफ्टी बैंक निफ्टी में ही करते हैं क्योंकि उसमें अच्छा खासा लिक्विडिटी रहती है। लिक्विडिटी मतलब होता है, आपने लिक्विडिटी भी सुना होगा, लिक्विडिटी मतलब बायर सेलर्स अच्छी मात्रा में रहते हैं, आराम से कोई चीज़ बाय और सेल आप कर सकते हो। ट्रेड तो भाई तभी होगा ना जब बाय और सेल दोनों करने वाले लोग होंगे, तो ये चीज़ होती है। अब आप ये समझिए कि Options Trading का मतलब मोटा मोटी ये हो गया आपका कि भाई हम एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ब्रेड कर रहे हैं, इधर इन डाउन साइड और अप साइड, कि भैया इस प्रीमियम को पे करके, और उसमें आपकी टाइम वैल्यू लगा दी जाती है। इन द मनी में टाइम वैल्यू जल्दी डिके नहीं होती है क्योंकि आपके पास ऑप्शन होता है। अब आप अठारह दो सौ की सी लेके बैठ जाओ तो आप अठारह दो सौ तक सेफ हो, मतलब जब तक निफ्टी, मतलब सेफ तो नहीं हो कह सकते हो, लेकिन उस हिसाब से प्रीमियम डिके नहीं होगा। अब जैसे निफ्टी अठारह दो सौ अगर मैं आपको बताऊं तो करंटली चल रही होगी निफ्टी अठारह दो सौ आपकी, ये देखिए दो सौ उनतालीस रुपये की चल रही है। अब आप अगर इसका एक लॉट भी खरीदोगे तो बढ़ेगा आपको बारह हज़ार लगभग का, ठीक है। अब इसका आप ये समझ लीजिए कि दो सौ उनतालीस रुपये आपकी चल रही है ये, तो अगर मार्केट यहाँ से सौ पॉइंट गिरेगी भी तो ये हो सकता है कि आपकी एक सौ पचास आ जाए, ठीक है। लेकिन ये जो आपकी अठारह चार सौ वाली सी है ये कहिए केवल बीस ही रुपये रह जाए, ये फ़र्क पड़ता है क्योंकि जो इन द मनी है वो अपने हिसाब से ही डिकेड होगी, लेकिन जो आउट ऑफ द मनी है वो लोग पहले अपनी कवरिंग करेंगे, तो ये आपकी कहो बीस ही रुपये रह जाए क्योंकि आपकी एक्सपायरी आने वाली है। हर एक्सपायरी पर आपका जो out of the money call option या पुट ऑप्शन होगा वो ज़ीरो हो जाता है। इनफैक्ट एक रुपये का भी अगर अंतर रहता है, जैसे अठारह तीन सौ उनचास पॉइंट सत्तर आप देख रहे हो, अगर एक्सपायरी इसी रेट पे हो जाए तो अठारह तीन सौ पचास की सी जो है ये ज़ीरो हो जाएगी, ज़ीरो या zero point five, that's it.
एक पॉइंट का भी अंतर नहीं रहता है। और एक्सपायरी वाले दिन जो आपका फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट होता है और कैश मार्केट का कॉन्ट्रैक्ट होता है वो आपका इक्वल रेट पे ही बंद होते हैं। अब जैसे आप देख रहे हो निफ्टी अभी चल रहा है अठारह चार सौ उनतालीस पे और यहाँ निफ्टी चल रहा है अठारह तीन सौ उनचास पे। तो आप ये समझ के चलिए कि ये दोनों जब एक्सपायरी आएंगी तो ये दोनों बराबर रेट पे ही बंद होंगे, ये चीज़ ठीक है, आप समझ गए होंगे। अब हम आ जाते हैं मेन मुद्दे पे कि इसको हम ट्रेड कैसे करते हैं। अब आप आ जाइए एन एस ई इंडिया पे। ये ऑथराइज्ड वेबसाइट है, इसके अलावा कोई भी ऑथराइज्ड वेबसाइट नहीं है, किसी भी डेटा का हम गारंटी नहीं ले सकते हैं। N S E India dot com पे आए, आपने यहाँ पे डेरिवेटिव्स देख रहे हो, डेरिवेटिव्स पे आ जाइए। अब आपको यहाँ से बैंक निफ्टी जैसे दिख रहा है, ठीक है, या निफ्टी दिख रहा है, आप निफ्टी चूज़ कर लो, या आप यहाँ पे भी अगर डाल दोगे निफ्टी, निफ्टी, ठीक है, ऑप्शन चेन आप देख रहे हो, ऑप्शन चेन पे आ जाओ आप, वही सेम ऑप्शन चेन ही होती है, ठीक है। यहाँ पे आपने एक्सपायरी सेलेक्ट कर ली सत्रह नवंबर की, हर वीक की एक्सपायरी इसमें दिखती है आपको, सत्रह नवंबर की एक्सपायरी, या जबकि भी आपको चाहो, आपको मंथली देखनी मंथली देखिए, वीकली में देखनी वीकली देखिए, सत्रह नवंबर, ठीक है। अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ पुट कॉल रेशियो क्या होता है। पुट कॉल रेशियो मतलब पीसीआर, कितने ज़्यादा पुट्स बैठे हैं, कितने ज़्यादा कॉल्स बैठे हैं। इससे समझने से पहले हम आपको बता दें कि ये देखी कैसे जाती है। देखिए गौर से देखिए इसको, ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, लोगों ने हवा बना रखा है बस, दैट्स इट, नथिंग एल्स। ये देखिए इस समय निफ्टी चल रहा है अठारह तीन सौ उनचास पॉइंट सत्तर पे। अब आप देख लीजिए यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे देखा जाता है, ये ओ आई दिख रहा है आपको ऊपर, ओ आई यहाँ पे भी है, ओ आई यहाँ पे भी। ये पुट्स का डेटा है, मतलब पुट, और यहाँ पे आपको कॉल्स का डेटा है, मतलब कॉल्स जो सीई होती है, और यहाँ पे पीई का। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है लेकिन क्षमा चाहूँगा, हर एक चीज़ विस्तार में बताना आवश्यक है। यहाँ पर आप देख रहे हो अठारह तीन सौ पचास के ऊपर चार सौ पे, अठारह चार सौ पे चौंसठ हज़ार पाँच सौ पचासी का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। ओपन इंटरेस्ट क्या होता है आपका, मतलब चौंसठ हज़ार पाँच सौ पचासी ये लॉट्स हैं, लॉट्स, ठीक है, जो मैंने आपको बताया था पचास का एक लॉट होता है, ऐसे ये चौंसठ हज़ार पाँच सौ पचासी लॉट्स ये सेल हो रखे हैं, मतलब कॉल्स को सेल कर रखा है, अठारह चार सौ की कॉल्स को लोगों ने सेल करके रखा हुआ है, समझ रहे हैं आप। चौंसठ हज़ार पाँच सौ पचासी अगर आप देखेंगे मोटा मोटी तो इसको हम बोलेंगे बत्तीस लाख बत्तीस लाख जो आपकी कॉल्स हैं वो शॉर्ट हो रखी हैं, जिसमें से ये जो आपका चौबीस हज़ार एक सौ तिरानवे लॉट्स हैं ये आपके जुड़े हैं इसी फ्राइडे को। चौबीस हज़ार एक सौ तिरानवे मतलब बारह लाख शेयर अभी जुड़े हैं इसी फ्राइडे को। अब इधर की तरफ आप देखो, इधर आपको दिख रहा है अठारह हज़ार तीन सौ पे एक लाख सत्रह हज़ार सात सौ तिरासी लॉट्स बैठे हुए हैं। मतलब ये सपोर्ट है जिसमें से एक लाख चार हज़ार लॉट्स अभी जुड़े हैं, मतलब करीब पचास लाख के ऊपर शेयर्स। ठीक है, इसको आपको बस पचास से मल्टीप्लाई करना है तो आपको समझ में आ जाएगा। ओ आई देखा जाता है मेनली ओपन इंटरेस्ट, और चेंज इन ओ आई का मतलब होता है आपका जो ओपन इंटरेस्ट आज जुड़ा है, जो उसी दिन पे जुड़ा है, वो लोग ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। ठीक है, स्पेकुलेटिव भी हो सकते हैं वो लोग। तो इसको हमें पढ़ना कैसे है? अब अठारह तीन सौ पे जब आपको एक लाख सत्रह हज़ार सात सौ तिरासी पुट्स बेचे गए, पुट्स बेचना मतलब कि पुट सेलर क्या होता है, मतलब अगर आप पुट को सेल कर रहे हो, इसका तात्पर्य क्या हुआ। अब आप देखिए, जैसे आपने अठारह तीन सौ का पुट आप देखो, पी सेल देखो इसको आप करके, अगर हम सेल कर रहे हैं तो एक लॉट सेल करने के लिए एक लाख रुपया आपको पे करना है। ठीक है ना, एक लाख रुपया आपको पे करना है। तो यहाँ पे लोगों ने सेल कर रखे हैं कितने सारे लॉट्स, एक लाख लॉट सेल कर रखे हैं। अब आप सोचो कितना पैसा लगा होगा, मतलब 500 करोड़ रुपए करीब जो, मतलब अब आप खुद से अपना कैलकुलेट कर लो भाई, जब 50 लाख लॉट सेल हैं, 50 लाख लॉट सेल हैं, तो अब आप ये मान के चलो कि एक लाख लॉट एक सेल में करने में लगता है भाई साहब 500 करोड़ अरब पता नहीं कितने का अमाउंट जो है वो सेल करके रखा है। पुट सेलर बैठा हुआ है अठारह तीन सौ पे, मतलब ये हो गया आपका सपोर्ट। ठीक है, इसको तोड़ेगा अगर निफ्टी तो या तो बहुत जल्दी रुकेगा नहीं, अगर यहाँ पे अनवाइंडिंग शुरू हुई, अनवाइंडिंग मतलब या तो ये लोग कवर करना शुरू करेंगे, अदरवाइज जो है ये इसको नहीं तोड़ पाएगा क्योंकि ये लोग टूटने नहीं देंगे। ऐसे ही अठारह चार सौ पे एक हमारा दिख रहा है चौंसठ हज़ार पाँच सौ पचासी लॉट्स, इसका मतलब है कि इसके ऊपर भी जाने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। क्यों आ सकती है? क्योंकि ये जो लोग बैठे हैं ये इतनी जल्दी इसको तोड़ने नहीं देंगे। भाई पैंसठ हज़ार लॉट्स भी बहुत हो गया आपका। और आगे आपको अठारह पाँच सौ पे भी दिख रहा है कि अट्ठानवे हज़ार लॉट्स, फिर एक लाख लॉट्स बैठे हुए हैं जिन्होंने कॉल्स सेल करी हुई हैं। तो मतलब हमारी रेंज आ गई अठारह तीन सौ से अठारह चार सौ और पाँच सौ तक। इन लेवल्स को तोड़ना इतना आसान नहीं होता है इतनी जल्दी। ठीक है, जनरली अगर आपने देखा होगा कि दो बजे के बाद या तीन बजे के बाद ही ये लेवल्स टूटते हैं, इंपॉर्टेंट लेवल्स, क्योंकि वो लोग जल्दी जल्दी अनवाइंडिंग करते हैं।
और वेंसडे या ट्यूसडे में ही ये लेवल्स ज़्यादा टूटते हैं। तो इस तरीके से हम ऑप्शन चेन देखते हैं। इसी तरीके से मैं आपको बैंक निफ्टी में भी बता दूं, निफ्टी बैंक अब यहाँ पे आप डाल सकते हो। यहाँ पे अब आप जैसे देख रहे हो कि बयालीस हज़ार पे आपको एक लाख बाईस हज़ार लॉट्स बैठे हुए हैं। इसको आप पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि बैंक निफ्टी का लॉट पच्चीस का होता है, ठीक है। पुट्स में बैठे हैं एक लाख बाईस हज़ार और यहाँ पे आपके कॉल्स में भी अभी इक्यानवे हज़ार शेयर्स बैठे हुए हैं। ये थोड़ा सा आपको डाइसी सा लगेगा, क्यों? क्योंकि भाई जो कॉल्स बेचने वाले भी हैं वो भी बैठे हैं और जो पुट्स बेचने वाले भी हैं वो भी बैठे हैं। तो ये दोनों आपस में हो सकता है कि लास्ट डे पे इंटरचेंज कर लें। आगे चल के आप देख रहे हो कि बयालीस हज़ार दो सौ तीन सौ पे उनचास हज़ार लॉट्स की राइटिंग है, अड़तालीस हज़ार लॉट्स की राइटिंग है, लेकिन पुट राइटिंग भी बयालीस हज़ार दो सौ पे बयालीस हज़ार लॉट्स की है। आपको मिलान कहाँ से करना होता है कि आप देखते हो जहाँ पे पुट्स और कॉल्स की जो राइटिंग है वो कम हुई हो। जैसे पुट्स ये बयालीस छः सौ पे आप जैसे देख रहे हो केवल पाँच हज़ार लॉट्स बिके हुए हैं, ठीक है, कॉल्स में। लेकिन हाँ यहाँ पे आपको बयालीस पाँच सौ और छः सौ पे अड़तालीस और पच्चीस हज़ार लॉट्स की कॉल सेलिंग है। तो मतलब बयालीस पाँच सौ तोड़ना इतना जल्दी इतना ईजी नहीं होगा। हाँ तोड़ देगा तो तैंतालीस हज़ार तक का रास्ता साफ है। तैंतालीस हज़ार इस वीक में क्या इस मंथ में नहीं तोड़ेगा ये मैं आपको बता सकता हूँ, क्योंकि साठ हज़ार कॉल्स हैं। अब ये डेटा देखिए बहुत जल्दी चेंज होता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है कि तोड़ भी दे, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, डेटा चेंज हो जाते हैं अकॉर्डिंगली मार्केट के, लेकिन यही देख के लोग ट्रेड करते हैं। जिस ओपन इंटरेस्ट पे कॉल्स की साइड में आप देख रहे हो सबसे ज़्यादा लॉट्स दिख रहे हो उसको आप रेजिस्टेंस मानोगे, और जिसमें पुट्स की तरफ दिख रहे हो आपको उसको आप सपोर्ट मान लोगे, और उसी रेंज में आप अपने अकॉर्डिंगली ट्रेड करोगे, ठीक है। अब इसको हम एक तरीके से और देखते हैं कि जैसे फ्राइडे से हमारा नया कॉन्ट्रैक्ट शुरू हो जाता है, तो हमें ये सोच के चलना है कि हमें कैसे सेल करना है, कैसे बाय करना है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें हम किसी और वीडियो में लेंगे। बेसिक मोटा मोटी मैंने जो ऑप्शन चेन एनालिसिस आपको बतानी थी वो बता दिया। कंक्लूजन में ले आते हैं। Futures and options trading मतलब ये होता है आपका कि फ्यूचर्स में आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट दे दिया जाता है जिसमें प्रीमियम ईटिंग नहीं होती है, टाइम की कोई वैल्यू नहीं होती है, बस last last Thursday of the month जो एक्सपायरी होती है उस दिन आपको वेदर इन प्रॉफिट और लॉस तब तक आपको अपना कॉन्ट्रैक्ट सेल करना होता है। आपको सौ का माल बीस में मिल सकता है और आपको बस एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड दे दिया गया, इसमें आपको बेचना है, ठीक है ना। ऑप्शंस में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस आप लेके चल सकते हो कि आप ये सोच रहे हो कि निफ्टी अभी अठारह चार सौ जाएगा, पाँच सौ जाएगा और मैं उसकी कॉल या पुट ले लूँ, या आप इन द मनी कॉल ले सकते हो अठारह दो सौ, अठारह एक सौ की, और उसको आप लेके प्ले कर सकते हो। उसमें आपको प्रीमियम केवल पे करना होता है जो कि काफ़ी कम होता है इन कंपैरिजन टू आपका फ्यूचर्स की ट्रेडिंग में। लेकिन इसमें आपको एक टाइम वैल्यू के डिके भी होता है आपका, कि जो ऑप्शन का प्रीमियम है वो धीरे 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 डिके होने लग जाता है और लास्ट थर्सडे तक वो बहुत कम रह जाता है प्राइस उसका। I hope मैं आपको समझा पाने में काफ़ी हद तक काफ़ी हद तक समझा पाया हूँ आपको। अगर आपको सेंसीबल के बारे में समझना है तो मैं उसका आपको अच्छे से बता सकता हूँ जो मैं यूज़ करता हूँ। ऑप्शन चेन में आएंगे, यहाँ से जो है ये आपका जीरोधा में सेंसीबल ओपन हो जाता है। इसमें आप लोग जो हैं वो ईज़िली देख सकते हैं। यहाँ पे आपको यहाँ पे लैक्स में दिखाता है, जो चीज़ वहाँ पे दिखा रही थी आपको उसमें, वो यहाँ पे आपको लैक्स में दिखाता है। ये देखिए, ठीक है ना, अठारह पाँच सौ पे पचास लाख बैठा है, चार सौ पे बत्तीस लाख बैठा है, यहाँ पे अठारह तीन सौ पे अट्ठावन लाख शेयर्स बैठे हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको दिख सकती हैं। बैंक निफ्टी में आप देखिए बयालीस हज़ार पे तीस लाख शेयर बैठे हुए हैं, वही चीज़ है, बयालीस हज़ार पे आपका एक लाख बाईस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हुए हैं, पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये अगर आपको अच्छे से सीखना है आप कमेंट में डालिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मैं कुछ समझा पाया हूँ, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। मैं दूसरा वीडियो इसका फॉलोअप बनाऊँगा जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। Thank you so much, मिलते हैं किसी और वीडियो में।